जय हिंद दोस्तों, आप सब लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज का प्रश्न कुछ इस प्रकार है, कोई धन साधारण ब्याज की वार्षिक दर से पाँच वर्ष में अपने का तीन बटा दो गुना हो जाता है, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर जब बटे में या गुने में दिया जाए, ध्यान रखिएगा, हम एक आप लोगों को कॉन्सेप्ट बता रहे हैं। यदि कोई धन अपने का, ठीक है, जैसे यहाँ पर तीन बटा दो दिया गया है गुने में, ठीक है, तो इस तरीके से दिया जाए तो इसमें मिश्र धन जो होता है, मूलधन गुणे में जो बटे में यहाँ दिया जाता है, ठीक है, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं जितना है यहाँ पर तीन बटा दो, ठीक है, तीन बटा दो में यह रिप्रेजेंट करता है या दर्शाता है, ऊपर का हमारा हो गया मिश्र धन और नीचे का हो जाएगा जो दो है ये हो जाएगा मूलधन, मूलधन, ठीक है। जब ऐसा प्रश्न हो तब ये कॉन्सेप्ट लगाना है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। तो मिश्र धन ऊपर वाला हो जाता है, मूलधन नीचे वाला हो जाता है। तब यहाँ पर एक फार्मूला बनता है, ठीक है, तो फार्मूले के लिए हम बताते हैं। तो ब्याज दर, तो यहाँ निकालने को बोला गया है ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। तो ब्याज की वार्षिक दर के लिए हम फार्मूला लगाएंगे। देखिए अब मिश्र धन से मूलधन को माइनस किया जाएगा। मिश्र धन हमारा कितना है, तीन, यहाँ पर हमने देखा, ठीक है। मूलधन कितना है, दो है, माइनस कर देंगे दो, ये फॉर्मूला बन रहा है, ठीक है। गुणे में सौ किया जाता है, ठीक है, बटे में जो हमारा मूलधन था, मूलधन नीचे लिख लेते हैं, उसे गुणे में यानी गुणा करते हैं समय से, यानी जो समय दिया जाता है, समय यहाँ पर कितना दिया गया, पाँच वर्ष, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को ध्यानपूर्वक सुनिए और उसी तरीके से लगाइए। बस ये बिल्कुल सिंपल और साधारण प्रश्न है और आराम से लगा सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो हमने मिश्र धन माना है तो मिश्र धन से माइनस कर देते हैं मूलधन को और गुणा कर देते हैं सौ से, और डिवाइड करते हैं किससे, मूलधन गुणे समय से। तो ये मूलधन हमारा कितना था, दो था, देख सकते हैं यहाँ पर, तो दो मान लिया, और यहाँ पर कितना समय है, पाँच वर्ष, ठीक है। तो अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने पर कितना मिलेगा, तो तीन से दो जाएगा, बचेगा एक, गुणे में कितना था सौ, ठीक है, पाँच दूना कितना हो जाएगा दस, एक जीरो कटेगा, जीरो कटेगा, इधर कितना बच गया दस, तो दस प्रतिशत ये वार्षिक दर निकल आई है, ठीक है। फाइनल हमारा आंसर आ चुका है, देख सकते हैं बहुत ही कम समय के अंदर, बहुत ही यहाँ पे छोटा सा एक कॉन्सेप्ट था, ये समझ लेना है। समझने के बाद आप लगाएंगे तो बहुत जल्दी लगा लेंगे इसे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस पर बेस्ड एक और प्रश्न मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप लोगों को हमारा छोटा सा प्रश्न समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।